वीडियो को मैं एक डिस्क्लेमर के संग शुरू करूंगी। जब मैंने ये वीडियो बनाना शुरू किया तो मुझे अंदाज़ा था कि मेरे पास पैंतीस के करीब coleus varieties हैं, पर वीडियो बनाते बनाते मुझे अंदाज़ा हुआ कि मेरे पास तो पचास से अधिक कोलीयस की varieties हैं। इस वीडियो में मैंने सैंतालीस varieties के नेम लिस्ट किए हैं, क्योंकि उसके आगे जो varieties थी उनके नाम मैं इंटरनेट पे कंफर्म ही नहीं कर पा रही थी। और मेरा ये दावा है कि इससे सुंदर कलेक्शन, इससे बढ़िया कोलीयस वीडियो शायद ही आपने कभी देखा हो।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Gardening Aesthetics और मैं हूं अनीता दिनेश। आज का जो टॉपिक है वो एक ऐसे परेनियल प्लांट के बारे में है। ये एक बहुत ही खूबसूरत प्लांट है जो बहुत सारे कलर्स में आता है।
मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर फ्रेंड ने मुझसे तमाम तरह के क्वेश्चंस कोलीयस रिलेटेड पूछे थे। इस वीडियो में मैं varieties के नाम भी बताऊंगी और उनके क्वेश्चंस के आंसर भी दूंगी, और varieties के नाम आपको स्क्रीन पे आते हुए मिलेंगे। जब भी कोई पर्टिकुलर वैरायटी आएगी आप स्क्रीन पे उसका नाम देख सकते हैं, पर क्वेश्चन के आंसर मैं साथ साथ देती चलूँगी। और सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो है, मेरी एक सब्सक्राइबर फ्रेंड ने मुझसे पूछा था कि उन्होंने कोलीयस को ला करके और रिपॉट किया और उनका कोलीयस ठीक से नहीं चल रहा है, ख़राब हो रहा है, उन्हें लग रहा है कि वो मर सकता है। तो मैं आपको इसके बारे में दो बातें बताऊंगी। एक तो गर्मियाँ काफ़ी हैं, अगर आप प्लांट को रिपॉट करेंगे तो फिर इतनी आसानी से वो खड़ा नहीं हो पाएगा, और अगर ऐसा होगा भी तो वो रिपॉटिंग शॉक में जाने के बाद धीरे धीरे उभरेगा। पर कोलीयस एक ऐसा प्लांट है कि उसको रिपॉट करने की इस समय ज़रूरत नहीं है। फ्रेश कटिंग आप इस समय बना सकते हैं, फ्रेश कटिंग बहुत अच्छे से ग्रो होंगी। छोटी कटिंग्स लीजिए और बढ़िया ग्रो होंगी, पर रिपॉट मत कीजिए। दूसरी बात, कोलीयस को कभी भी रिपॉट करने के चक्कर में मत पड़िए। जब भी आप देखिए इस तरह से कोई नया प्लांट लाते हैं, आप इसमें से ऊपर से पाँच छः कटिंग्स निकालिए और उनको लगा दीजिए। मदर प्लांट को एज it is छोड़ दीजिए, वो वापस तुरंत ग्रो हो जाएगा। तो आपका एक प्लांट ये बचा, साथ में आपने चार और प्लांट बना लिए, यानी कि आप दूसरे प्लांटर में छोटे छोटे स्टेम्स को भर के एक प्लांटर अच्छा सा तैयार करिए। कोलीयस पंद्रह बीस दिन में बहुत अच्छा हो जाता है, तो ये भी चक्कर नहीं है। और पन्नी वाला जो प्लांट है, ग्रो बैग वाला जो प्लांट है, उसको आप उसी में रहने दीजिए, रिपॉटिंग के झंझट से बचेंगे और साथ ही साथ आपका जो नया प्लांट है वो भी तैयार हो जाएगा। तो वैरायटी को मेंटेन रखने का ये सबसे आसान और सबसे बढ़िया तरीका है। आप सब लोग जो मेरे वीडियोस लगातार देखते हैं वो जानते हैं कि मुझे कोलीयस बहुत पसंद हैं और मेरे पास करीबन इनकी पैंतीस या शायद उससे भी ज़्यादा varieties हैं, और ये एक दिन में इकट्ठा नहीं होती हैं, एक जगह नहीं मिलती हैं। आप इनको अलग-अलग जगहों पर तलाशते रहते हैं, कहीं भी कुछ मिल जाए तो आप उसे लेके आते हैं। कोलीयस का जो सबसे बड़ा एडवांटेज है, ये एक कम कीमत में मिलने वाला प्लांट है, बहुत तेज़ ग्रो होने वाला प्लांट है और एकदम से आपके गार्डन को लिफ्ट कर देता है। चाहे आप बैल्कनी में लगाएं, चाहे हैंगिंग बास्केट में लगाएं, चाहे प्लांटर्स में लगाएं, क्यारियों में लगाएं, ये जो एक रेनबो फील दे देता है आपके गार्डन को, वो बहुत आसानी से नहीं मिलने वाली है और इतने कम कीमत में मिलने वाला ये प्लांट वो काम कर देता है जो बहुत महंगे महंगे प्लांट्स भी बिल्कुल नहीं कर सकते। मुझसे किसी ने पूछा गर्मियों में उनका कोलीयस एकदम झुलस जाता है, ख़राब हो जाता है, उसकी पत्तियां ऐसा लगता है जैसे बर्न हो रही हों, झुलसी दिखाई देती हैं, तो ऐसा क्यों होता है? देखिए, मैं आपको जो वीडियो में आप फुटेज देख रहे हैं वो सुबेरे के या शाम के वक्त की फुटेज है, क्योंकि गर्मियाँ काफ़ी हैं। आफ्टरनून में मेरे भी प्लांट इस तरह के दिखाई देते हैं, पर वो शाम होते होते वापस अपने पुराने शेप में आ जाते हैं। और उसका जो सबसे बड़ा कारण है वो ये है कि मैं इनको दोपहर में, दिन के वक्त कितने भी ये झुलसे दिखेंगे, मैं थोरोली वाटरिंग करती हूँ। थोरोली वाटरिंग मतलब खूब बढ़िया सा, इतना बढ़िया वाटरिंग करती हूँ कि प्लांटर में पानी पर्याप्त रहे। और पानी अगर बना रहता है तो शाम होते ही ये प्लांट अपना पुराना शेप ले लेता है। के वक्त कितने भी ये झुलसे दिखेंगे, इनमें पानी नहीं डालती हूँ, पर सुबेरे नौ बजे तक मैं इनमें थोरोली वाटरिंग करती हूँ। और शाम को भी आपको एक बार पानी ज़रूर डालना चाहिए अगर आपने अपने कोलीयस ओपन में रखे हैं तो। अगर आपने अपने कोलीयस कवर्ड बालकनी में रखे हैं तो फिर आप एक बार रोज़ पानी, जब तक गर्मियाँ पड़ रही हैं तब तक आपको डालना ही डालना है, क्योंकि ये जो टाइम होता है इस समय कोलीयस को काफ़ी पानी की ज़रूरत पड़ती है। गलती क्या होती है कि जैसे आप कहीं से आए या आपने देखा कि आपका जो प्लांट है वो इस तरह का दिखाई दे रहा है, आपने तुरंत पाइप उठाया और पानी डाल दिया। बाहर गर्म, पानी गर्म और सब कुछ गर्म होने के बाद वो प्लांट ख़राब हो जाएगा, वो बिल्कुल नहीं बचेगा। पर अगर इस तरह से मुरझाया हुआ प्लांट है और पॉट में पानी है तो इसको कुछ नहीं होगा, ये शाम को वापस अपने शेप में आ जाएगा। तीसरी चीज़ मैं हमेशा अपने हर वीडियो में कहती हूँ, लगातार कोलीयस की कटिंग्स को बनाते रहें। और कुछ लोग मुझसे पूछते हैं कि ये पर्टिकुलर वैरायटी कहाँ मिलेगी, ये कहाँ मिलेगी, तो देखो आप, मैं कभी भी ऑनलाइन प्लांट्स, नॉर्मल प्लांट्स नहीं खरीदती हूँ। फिलोडेंड्रॉन्स और तरह तरह के एरॉइड्स तो मैं मंगाती हूँ, पर वो हार्डी होते हैं और उनको ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है गर्मी से या मौसम से। पर कोलीयस एक बहुत डेलिकेट प्लांट है, आप इसको ऑनलाइन ख़रीदने के चक्कर में ना ही पड़े। दूसरा, ऑनलाइन तो मैंने देखा है तीन गुनी चार गुनी कीमत में है ये, जबकि आप अगर किसी नर्सरी से जाके ख़रीदेंगे तो इसकी एक पन्नी जो है वो चालीस रुपये की आएगी। बहुत अच्छी वैरायटी होगी वो आपको साठ में दे देगा, मगर वो पॉली बैग में मिलते हैं ये प्लांट। और ये जो समय ये कोलीयस के नए प्लांट्स नर्सरी वाले नहीं लाते हैं क्योंकि वो रोज़ पानी डालना होता है और वो मेंटेन नहीं कर पाते हैं। लोग मुझसे पूछते हैं कि ये कहाँ मिलेंगे, आपने कहाँ से लिए, तो मैंने तो दसियों साल में एक एक दो दो जो वैरायटीज़ मुझे दिखती हैं कि ये मेरे पास नहीं है वो ले लेती हूँ। कोलीयस एक बहुत ही कम कीमत में मिलने वाला प्लांट है, तीस चालीस रुपये में इसका एक ग्रो बैग में लगा हुआ, पॉली बैग में लगा हुआ प्लांट मिल जाता है। जहाँ भी दिखता है ले आती हूँ। बस ये है कि पूरा फोकस होता है कि अब जब ये आ गया है मेरी ज़िंदगी में तो जाने ना पाए, उसके लिए थोड़े एफर्ट करने पड़ते हैं।
आज भी मैं लगभग हर हफ्ते में दो तीन दिन कम से कम दस बारह कोलीयस के प्लांट्स तो बनाती ही बनाती हूँ, क्योंकि मेरे पास प्लांट लगाने के लिए काफ़ी बड़ा सा एरिया है और जो भी नर्सरी पॉट खाली होते हैं या कोई भी ऐसा प्लांटर खाली होता है जिसमें मुझे लगता है अभी लगाने के लिए वहाँ पे प्लांट नहीं है, तो मैं कोलीयस की कटिंग्स लगा करके उस जगह को उस प्लांट से फिल कर देती हूँ। और आप भी ये तरीका अपना सकते हैं। अगर आपके पास बड़ा एरिया है और आप ज़्यादा प्लांट नहीं ले पा रहे हैं तो आप कोलीयस को लगा सकते हैं। और मैं उन लोगों को भी कहूँगी जो गार्डनिंग वीडियोस बनाते हैं, अगर आप चाहते हैं कि आपके गार्डन की पिक्चर्स अच्छी आएँ, आपका वीडियो अच्छा बने, देखने में एस्थेटिक लगे, तो आप कोलीयस के जैसे कलरफुल फोलिएज वाले कुछ प्लांट ज़रूर लगाइए, क्योंकि ये पिक्चरेस्क होते हैं, इनसे जो फ़ोटो की क्वालिटी होती है वो अच्छी आती है, देखने में आईज़ को आपकी जो पिक्चर्स होती हैं वो अच्छी लगती हैं। किसी ने पूछा था कि इस समय गर्मियों में क्या कोलीयस में फर्टिलाइज़र डाल सकते हैं? बिल्कुल भी मत डालिएगा, कोई भी फर्टिलाइज़र मत डालिएगा, ज़रूरत ही नहीं है फर्टिलाइज़र की। हाँ, अगर बहुत ज़्यादा लग रहा हो वैसा आपको तो एक आध मुट्ठी वर्मी कंपोस्ट डाल दीजिए। इसके अलावा कोलीयस में किसी भी तरह का कोई केमिकल फर्टिलाइज़र, कोई खाने पीने का डी I Y fertiliser कुछ भी मत डालिएगा, वो आपके प्लांट को ख़राब कर देगा। और इतने के बाद भी, इतना जानने के और इतनी केयर करने के, इतनी वैरायटीज़ को हैंडल करने के बाद भी ऐसा नहीं होता है। कुछ कुछ वैरायटीज़ ऐसी होती हैं जो जैसे ही मौसम में तेज़ी आती है या टेम्परेचर में कमी आने लगती है या बारिश ज़्यादा होने लगती है, वो कोलैप्स करती है। कभी भी आप इस चक्कर में मत पड़ो कि आप पूरा प्लांट बचा लोगे। कोलीयस एक ऐसा प्लांट है कि अगर वो ख़राब होने लगा ना तो फिर वो बचेगा नहीं, ख़राब हो जाएगा। उससे अच्छा ये है कि जो उसका सही पोर्शन है उसको निकालो और कटिंग्स लगा लो और पुराना वाला मदर प्लांट जो है वो ऐसे ही छोड़। किसी ने मुझसे पूछा था कि कोलीयस प्लांट को वो किस डायरेक्शन में गर्मियों में रख सकते हैं। देखो, गर्मियों में जो बेस्ट है वो तो नॉर्थ है और ईस्ट है। इसके अलावा आप कवर्ड बैल्कनी में साउथ में भी रख सकते हैं, वेस्ट में भी रख सकते हैं, या फिर आप नीचे के लेवल में इनको लगा के रख सकते हैं, क्योंकि जो गर्म हवा होती है वो हमेशा ऊपर होती है ज़्यादा। तो अगर आप अपने कोलीयस प्लांट को देखिए, आप देखिए मैंने ये ग्राउंड लेवल पे रखे हुए हैं, मल्टीपल लेवल पे मैंने प्लांट लगाए हैं, पर मैं इनको ऊंचा नहीं रखती हूँ, क्योंकि जो हवा गर्म होती है वो ऊपर की तरफ होती है, हवा जब ठंडी हो जाती है तो उसका वज़न होता है वो नीचे की तरफ। तो जब भी गर्मियाँ भी होंगी तो नीचे की जो हवा होगी वो रिलेटिवली ठंडी होगी ऊपर की हवा से। और जब आप स्टैंड पे रखते हैं तो वो गर्म हवा नीचे से भी आपके प्लांटर पे अटैक करती है, ऊपर से भी करती है। तो नतीजा, मिट्टी बहुत जल्दी सूख जाएगी और आपका प्लांट ख़राब होगा, और ख़ासकर हवा के थपेड़ों से भी ख़राब होगा। तो कोशिश करिए दीवार के साइड रखिए, नॉर्थ में अगर आपके पास जगह है तो रखिए, आपके पास ईस्ट में जगह है तो रखिए, तो देखिए आपका प्लांट कभी भी नहीं ख़राब होगा।
और साउथ में भी आप, अगर आपके पास ऑप्शन नहीं है तो ग्राउंड लेवल पे रखिए और काफ़ी सारे प्लांट्स के संग रख दीजिए सो that कि ठंडक बनी रहेगी। और वेस्ट में भी अगर आपको रखना है तो आपको यही स्ट्रैटेजी अपनानी पड़ेगी कि आप इसको फ्लोर के लेवल पे रखिए और जब सुबह पानी डालते हैं तो ज़मीन को भी ठंडा करके रख दीजिए ताकि किसी तरह से इनकी शाम कटे, शाम को आप फिर पानी डाल दीजिए। आशा है आपको मेरी मेहनत और मेरा वीडियो दोनों ही बहुत पसंद आए होंगे। और भी कुछ वैरायटीज़ हैं जिनके नाम मैं तलाश ही नहीं पाई थी, इसलिए उनको इस वीडियो में नहीं बताया। और अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना मत भूलिएगा। Thank you very much.